Bihar में लगातार पासी समाज के लोग Nitish Kumar का विरोध कर रहे हैं क्योंकि Nitish Kumar की जो पुलिस है, Bihar पुलिस, वो पासी समाज के लोगों पर अत्याचार कर रही है, उनको पकड़ रही है, मारपीट कर रही है, जेल में ठूस रही है। ताड़ी के नाम पर दारू लिख दिया जाता है, उनको जेल भेज दिया जाता है। इसी मुद्दे पर गए थे मिलने के लिए Nathuni Choudhary Murtikar हैं, पासी समाज के नेता हैं, Nitish Kumar से आज मिले, मुख्यमंत्री से। क्या क्या बातें हुई आज?
हमने Bihar के माननीय मुख्यमंत्री से बोले हैं कि माननीय मुख्यमंत्री जी, हज़ारों के हज़ारों डेली इस समुदाय को जेल भेजा रहा है। तो उन्होंने बोले, हमने तो बोल चुके हैं कि नीरा इतना अच्छा बन रहा है, बोलिए सूर्योदय से पहले। उन्होंने बोले कि जब छः बजे से पहले ही गिरफ्तार कर लिया जाता है जाति के नाम पर, कम्युनिटी के नाम पर, तो नीरा बने क्या? आपका नीरा फैक्ट्री जो खुला नालंदा में, वो नीरा फैक्ट्री बंद हो गई। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, आपका अधिकारी महोदय चिट्ठी लिखते हैं कि जो जीविका से नीरा खरीदारी किया जाता है उसकी गुणवत्ता ठीक नहीं है, इस चलते अगले आदेश तक बंद किया जाए। तो पिछले ही वर्ष में नीरा फैक्ट्री बंद हो चुकी है, लेकिन उन्होंने राग अलाप रहे थे। एक मुझे बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि जितने Bihar में चाहे जिस दल के विधायक हो, एक भी माने विधायक जो है मुख्यमंत्री के से अवगत कराने का काम नहीं किया है कि पासी समाज और ताड़ी बेचने वाले के साथ अत्याचार हो रहा है। ये बहुत खेद का विषय है। शायद वो लोग सोचते हैं कि हम बोलेंगे तो हमारा टिकटवा तक गेल, इसी उम्मीद के सहारे कोई बोलते तक नहीं है।
अशोक Choudhary,
अशोक Choudhary जी को तो हम क्या बोले, फिर पहले भी बोले थे, आज भी बोले थे, वो बंधुआ मजदूर है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। वो अपनी बात को बोल सकते हैं मुख्यमंत्री जी लंग, दावे के साथ नहीं, चैलेंज के साथ करा को नहीं बोल सकते।
अच्छा, और क्या बात हुई?
तो बातचीत हुई तो उन्होंने बोले हम तो बोल दिए थे अधिकारी को कि भाई गिरफ्तारी नहीं करिए पासी समाज और ताड़ी बेचने वाले को।
क्या बोल दिए? किसकी? तो हो तो रहा है रोज हजारों।
तो मैंने बोला है तो उन्होंने अपने सचिव जो है अनुपम कुमार जी, एक और जो उनका बड़े पदाधिकारी थे, उनको बोले कि नोट करिए, गिरफ्तारी नहीं हो किया जाए। तो हमने बोले गिरफ्तारी मतलब क्या, ये तो चुनाव का लल्ली पंप है, हमें कानून में संशोधन चाहिए। अगर देख लेते हैं फिलहाल गिरफ्तारी रुकता है तो रुकता है, नहीं तो हम लोग जन आंदोलन करने के लिए तैयार है।
चुनाव में आठ नौ महीना बचा, चुनाव तक हो सके नहीं गिरफ्तार करे, और जैसे चुनाव खत्म हो पकड़ पकड़ के पशुअन को अंदर ठूस देगा।
आ, तो मैं मैं आपको स्पष्ट कर दूं, हम लोग माथे में कफन बांध चुके हैं और अपने हाथ को ताकत को मजबूत कर चुके हैं। हमको चाहिए दो से तीन महीना में ताड़ी पर से प्रतिबंध खत्म, हाँ लीगली कागज पे, आ नहीं तो ये वोटवा फिर चला गया तो समझ लीजिए कि उनकी क्या हो सकता है, फिर ये भी बेरोजगार हो जाएंगे।
कानूनी लीगली कागज पे। पूरे Bihar में देख रहे हैं नीतीश जी कैसे कैसे गेले।
हाँ तो हम देख रहे हैं हम लोग। अब पासी समाज भी एक
तो प्रण ले लिया कि भगवान भी आ जाएंगे तो भी हम
हाँ तो बिल्कुल जैसे प्रताड़ना हम उनको बोले हैं कि अगर हम पे यकीन नहीं हो रहा है ना तो आप अपने अधिकारी को भेज के सर्वे करवा लीजिए कि Pasi और तारी। तो उन्होंने बोले एक परसेंट, बोले एक परसेंट नहीं है, वो आपको मालूम नहीं है, सैकड़ों जातियां इस व्यवसाय से करते हैं। आप जो एक परसेंट कह रहे हैं, ये एक परसेंट नहीं है। तो उन्हें बैठा का जी को भी जिक्र किए कि बैठा जी एक परसेंट है, न जाने वो कहाँ से रिपोर्ट लाते हैं, पता नहीं कौन उनको बताते हैं।
तो परसेंटेज पर क्या बात कर रहे थे?
हमने ये, ये करने का मतलब ये समझ सकते हैं कि किसी कमजोर है उसको इस राज्य में और देश में रहने का अधिकार नहीं।
ऐसे आबादी कितना Bihar पर Pasi समाज?
हमको अनुमान तो तारी व्यवसाय को बात करेंगे, चूँकि एक Pasi समाज से ही नहीं जुड़े हुए हैं। अगर आप जान लीजिए, मैं गांव का तो अब राम भी करते हैं और मुस्लिम भी करते हैं, लेकिन फिर भी Bihar में चालीस से पचास सीटें हैं जो तारी छेबने वाला Pasi समाज जो है विधानसभा में हराने और जिताने का काम निर्णायक रूप में होगा।
हम जानते हैं पासवान भी करता है तो लोकसभा अब आबादी कितनी है Bihar में Pasi समाज की? मोटा मोटी
मोटा मोटी वही पचास से साठ लाख के अनुमान, अनुमान जरूर होगा पूरे Bihar में।
हम्म हम्म पचास साठ लाख।
हाँ, पचास से साठ लाख। और समझिए सब जो है सिर्फ Pasi ही नहीं, वो जितने भी उनके पास आते हैं ज-,
तो वैसे तो Nitish Kumar बोले तो उनके हिसाब से तो दस पंद्रह लाख होगा,
न तो उनको अपना क्या आंकड़ा है वो तो वो जानेंगे।
जाति जनगणना होगा तो। और तो क्या फिर क्या आप अब क्या करिएगा आपको?
तो वहाँ हम फिलहाल देख लेते हैं, अगर वो इस कानून पर संज्ञा फिर दोबारा मिलेंगे, अगर नहीं, अगर इस पर थोड़ा भी संज्ञान लेते हैं तो मैं आपको चैनल के माध्यम से बता दे रहा हूँ, Pasi समाज को इतनी प्रताड़ना दिया गया है, ठीक किसान के रूप पकड़ चुका है, इनको कहीं भी लोकसभा उभा होने नहीं देगा, चाहे वो मंत्री और प्रधानमंत्री बनेंगे पहले तो क्या बोले, फिर बोलवेबे करिएगा, प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री बनेंगे।
प्रधानमंत्री बनेंगे नीतीश जी,
ये सारा चीज़ प्रधानमंत्री के बनने के ही चक्कर में ही सारा चीज़ खत्म होते जा रहा है। और प्रधानमंत्री तो दूर की बात है, पहले तो चुनाव लड़ ले, फिर पता चल जाएगा लोकसभा के कि वो प्रधानमंत्री बनेंगे या नहीं बनेंगे,
माने Nitish Kumar खुद भी चुनाव लड़ेंगे तो हार जाएंगे।
बिल्कुल हार जाएंगे। इसी के चलते तो पिछले दरवाजे से विधान परिषद से जाते हैं। आपको लगता है कि Nitish Kumar चुनाव लड़ते हैं? तो वो, वो हम उनको मालूम है कि चुनाव लड़कर वो मतलब नहीं जीत सकते हैं।
और क्या बात हुई अंदर में Pasi समाज?
अब Pasi समाज के यही बोले कि भाई नोट कर लीजिए कि गिरफ्तारी नहीं होनी चाहिए।
हम्म, आप बोले।
नहीं, वो मुख्यमंत्री जी खुद बोले हैं, अपने जो उनका सचिव है अनुपम कुमार जी, उनको बोले कि नोट करिए सबों को।
हम्म,
उसमें जितने कमेटी में लोग थे, अनुसूचित जाति के जितने भी कोर कमेटी के सदस्य थे सब।
ये तो आपको बोल दिए, लेकिन वहाँ तो कानून बनल है कि ताड़ी मतलब शराब, यही ना?
हाँ बिल्कुल, देसी शराब।
वहाँ तो, तो पुलिस पुलिस
हाँ तो हम लोग बोल रहे हैं ना कि हमको जल्द से जल्द तीन महीना से चार महीना इस पर हमको चुनाव से पहले हमको रिजल्ट चाहिए, चाहे जैसे चाहिए, हाँ रिटर्न में चाहिए, और ना होगा तो फिर हम लोग सब कुछ करने के लिए तैयार है।
रिटर्न में चाहिए।
देखे थे ना,
वो तो अभी कह देंगे कि गिरफ्तार नहीं करो और चुनाव खत्म होगा।
हाँ हाँ बिल्कुल, वो, वो हम लोग समझ रहे, उसमें झांसे में हम लोग नहीं आने वाले हैं। हम लोग का, हम लोग का पूरा रिटेन में चाहिए, पूरी दारू से ताड़ी को अलग किया जाए, अन्यथा हम लोग चुप नहीं बैठे।
हाँ ठग रहे हैं। तो लालू जी बोलते थे ऐसा कोई सगा नहीं जिसे नीतीश ने ठगा नहीं।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, वो तो नीतीश जी का जो साथी आकर आज जो लालू जी का लड़का है वो भी कुर्सी कुमार से भी ज़्यादा, मतलब ये तो नाम के नीतीश जी कुमार पलटू जी है, उनसे ज़्यादा पलटू जी तो इनके लालू जी के लड़का निकले।
तो क्या
याद है जब वो बोचहा गए थे तो उन्होंने अभिभाषण में बोले थे कि मेरे पिताजी जी जो है टीरी टैक्स फ्री किए थे, आप अमर पासवान को जिताओ, हम तारी पर से प्रतिबंध खत्म करेंगे। क्या हुआ भाई, सत्ता में आकर पूरे मुंह में दही जम गया। ऐसे नहीं चलने वाला, हम लोग बुरबा कब नहीं है, हम लोग ईंट से ईंट बजाने के लिए तैयार है और सर में कफन बांध कर हम लोग चल चुके हैं। हम ही नहीं, पूरे व्यवसाय करने वाला और पासी समाज सर में कफन बांध के चल चुका है, अब रुकने वाला नहीं है।
यानी
अपनी हक लेकर रहेंगे, चाहे इसके लेकर जोची करना पड़ेगा, हम लोग करने के लिए तैयार हैं।
चलिए, तो Nathuni Choudhary मालाकार है, पासी समाज के नेता, ये गए थे, इनकी टीम गई थी और Nitish Kumar से बात की मुख्यमंत्री से। मुख्यमंत्री ठग रहे थे कि अरे हम कह देंगे कि अब गिरफ्तार उरफ्तार नहीं करें, लेकिन कानूनवा रहेगा कि ताड़ी को शराब की श्रेणी में ला दिए हैं। अब बताइए, किसी भी राज्य में कोई कानून हो कि ताड़ी को शराब की श्रेणी में ला दिया गया है और शराब में जो सज़ा है वही ताड़ी बेचने में सज़ा हो, तो कानून बदलना है कि ऐसे मुंह से हुआ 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 कर देने से होगा? और Nitish Kumar मुंह से बोल देंगे, चुनाव के बाद फिर वही हाल होगा, पुलिस जाएगी, पासी समाज के लोगों को प्रताड़ित करेगी, उसको गिरफ्तार करेगी। तो हाँ,
हमने बताया है कि सैकड़ों जा माने लोगों को सजा हो गया, उसका दोष क्या था? आपका इम्प्लीमेंट हुआ।
अगर अगर नहीं, अगर आप गिरफ्तार नहीं करने बोलते हैं तो जो गिरफ्तार है उसको रिहा करिए।
हम लोग सब बातें को रखे हैं, वो लगता है कि अगले बार में निश्चित रूप से इसका कुछ न कुछ परिणाम आएगा, ना आएगा तो मैं फिर बोल रहा हूँ, इतने पेट पे लोगों को जो भूख पर जो लात पर मारे हैं नीतीश जी, जिसको स्वाभिमान के अंदर साथ खेला गया, वो चुप रहने वाला नहीं है।
तो
जितना जल्दी इन्होंने वापस ले,
या बतिया आप नहीं बोले कि जो गिरफ्तार उसको छुड़वाइए,
अब बो, बोला गया है, बोला गया ठीक है, इस पर हम लोग विचार कर रहे हैं।
विचार होगा। तो चलिए विचार करिए आप लोग कि क्या करना है, प्रतिक्रिया दीजिए कमेंट बॉक्स में। फेसबुक वीडियो देख रहे हैं पेज को लाइक फॉलो नहीं किया कर लीजिए, यूट्यूब वीडियो देख रहे हैं सब्सक्राइबर नहीं घंटी बजा कीजिए। जय भीम, जय भारत।